जैसी राम प्यारे मित्रों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल सिरी गुरुचरन पर दोस्तो आज का राशिफल कारिक्रम में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ आज है दो फर्वरी दो हजारे किस दिन है मंगलवार का जह दैनिक राशिफल चंद्रग्रह की गन्ना पर अधारित है राशिफल निकालते समय पंचांग की गन्ना और शटिक खबूली विशनेशन किया जाता है हमारे इस दैनिक राशिफल में सभी बारा राशियों का भविशिफल बताया जाता है इस रासी फल की कारे करम को देख कर आप अपनी देनी की योजनाओं को शफल बनाने में काम्याब रहेंगी इस रासी फल में आपके लिए नौकरी वियापार लेन दिन परिवार और मित्रों के सांसंबन सेहत और दिन भर में होने वाली सुब अजुब घटनाओं का भुश्य फल होता है तो चलिए दोस्तों सुरुबात करते हैं आज के सुबिचार से मैं स्रिष्ट हूँ यह आत्मे विश्वास है लेकिन मैं ही स्रिष्ट हूँ यह अहिंकार है मन्जिल चाहे कितनी भी उची क्यों न हो रास्ता हमेसा पैलों के निचे ही होता है जीर हां दोस्तों इन्हीं विचारों के साथ सबसे पहले मेरे तरब से जिनका आज बढ़ते है या मैरेज अनवरिसरी है उन सभी को बहुत बहुत शुबकानाएं और बढ़ाई है तो चलिए दोस्तों आज की पंचांग जान लेते हैं विक्रम सुमवाद 2070 माह है मासका पक्ष है कृष्ण पक्ष तिथी है पंचमी वार है मंगलवार नचत्र रहेगा हस्त योग रहेगा ग्रीती राहुकाल की समय की बात करें तो साम 3 बचकर 18 मिनट से साम 4 बचकर 40 मिनट तक रहेगा जी है दोस्तों इस काल में कोई भी मंगली की या सुब कारिय नहीं किया जाता है अब जीत मुनट की बात करें तो 12 बचकर 13 मिनट से 12 बचकर 56 मिनट तक रहेगा और इस समय में मंगली कारी के लिए अतियुत्तम माना गया है दिसा सुल उत्ता है इस दिसा में यदि आप यात्रा कर रहे हैं तो जीरा खाकर घड़ से निकले अतियुत्तम रहेगा तो चलिए दोस्तों आज का रासिफल जान लेते हैं उससे पहले आप सभी से रिक्वेश्ट करना चाहूंगा कि आप अपने इस्ट देव या कुल देवी का नाम कमेंड बॉक्स में अविश्चे लिखें तो चलिए दोस्तों अब जान लेते हैं आज का रासिफल सुर्वात करते हैं मेस रासि से लंबी यात्रा के लिहाजे से अपने सेहत और उर्जा इस्तर में जो सुधार किया है व मान कर निवेश करेंगे तो आर्थिक नुक्सकान तक्रीबन पक्का है घर में तालमेल बनाए रखने के लिए साथ में मिलकर काम करें आपकी उर्जा का इस तर उंचा रहेगा क्योंकि आपका प्री आपके लिए बहुत सारी खुशियों की वजह साबित होगा तब तक कोई वाद विवाद ना करें जब तक आप खुद यह ना जानते हों कि आप उसे हर कीमत पर पूरा करेंगे जात्रा और सिक्षा से जुड़े काम आपकी जगरुपता में व्रिद्धी करेंगे आज आपकी कार्य इस्थल पर किसी अकरशक व्यक्ति से मुलाकात हो शक्ति है कार् फैमी के कारण रिलेसंसिप में परिसानी आ सकती है आज पार्टनर के स्वास्त का ख्यार रखें कुछ भी बोलने से पहले उसके बारे में सोच लें आज आपका भाग्यांक नव होगा सुबरंग लाल होगा आज आप हनुमान जी को चोला चढ़ाएं बहुत ही लाबकारी ह व्रिस रासी आज का दिन स्तांदार रहने वाला है किसी महत्पुन काम के सिल्सले में यात्रा करनी पड़ सकती है ये यात्रा व्यर्थ की भागदवर रहेगी बिजनेस के उलेकर मन में कई योजनाएं आईगी छात्र कजर चुनाओं से पहले अच्छे से सोच विचार ले अपनी किसी सिनियर से सलाह भी लेश सकते हैं लवमेट के साथ दिन अच्छा मितेगा साथ मिलकर फ्यूचर प्लानिंग कर सकते हैं किसी पुरानी प्रापर्टी से आपको धन लाग होगा मादुर्गा को लाल चुनूरी चड़ाएं मनो कामना पूर्ण होगी आज पार्टन की कमी खलेगी अपनी लापरवाही का एहसास होगा आज पती पत्नी के बीच तालमेल बना रहेगा सिंगल लोगों को पार्टनर मिल सकता है आज आपका भाग्यांक छे होगा सुबरंग महरुम होगा आज आप हरमान जी को लड्डू का भोग लगाएं बहुत ही लागकारी होगा मिथुन रासी आज आपके शरीर में ठकान रहेगी यात्रा प्रवाश इस्थगित करने को सुचित करते हैं परिवार में मैत्री पूर्ण वातावरन बना रहेगा नई साज सदावट से घर की सोभा में अभिविद्धी करेंगे नकारात्मक विचारों को अपने मन से हटाएगा कुरूद और वानी पर सयम करना होगा खान पान पर भी सयम रखिएगा सरेरिक स्वास्त मद्यम रहेगा किसी से वाद्विवाद या जगड़े जंडेट को संभवता हो तो टाल दीजिए अध्यात्मिक काम में व्यस्त रहेंगे आज धन वा प्रतिष्ठा का ला करें अपने स्वास्त का ध्यान रखते हुए हानी का रख भोजन ना ले आज का दिन पार्टनर के साथ बिताएंगे साथी से आज भरपूर प्यार मिलेगा लवलाइब का आनन उठा पाएंगे आज का दिन आपके लिए अच्छा साबित होगा साथी के साथ साम को बाहर सिंदूरी होगा आज आप गाय को गूर खिलाई लाभकारी होगा करकरा से गाड़ी चलाते समय सावधान रहें बोलते समय और वित्ती लेन दिन करते समय सावधानी बढ़तने की जरूरत है अगर आप परिवार के साथ सज़स्यों के साथ समय नहीं बिताएंगे तो आप घ ये की बातों के प्रती आप जरूरत से ज़्यादा सम्मीदन सिल रहेंगे। आपको अपने जजबात पर काबू रखने की जरूरत है। और ऐसा कुछ करने से बचें जो मामलों को और भी बिगाड़ दे। कारिछेतर में बेहतर काम करने के लिए अपनी छमताओं को मांजने की कोशिस करें। महतपुन लोगों के साथ बात चित करते वक्त अपने सब्दों को गौर से चुनें। अपने पार्टनर के साथ जो वादे और कश्मे आपने साथ मिलकर खाई थी। उनके बारे में सूचकर आप बहुत भाव खोश रखते हैं क्योंकि कस्मे वादे पूरे होते आपको नजर नहीं आ रहे हैं। इसलिए भावनात्म करूप से आप खुट को बहुत अकेला और कमजूर पा सकते हैं। आज आपका भाग्यांक दो होगा, सुबरंग गुलाबी होगा, आज आप भहते हुए जल में इश्नान करी लाबकारी होगा। सीह रासी आज का दिन बहतर होगा, पिता से अर्थिक सहयोग मिलेगा। कई दिनों से चल रहत तनाव कम हो जाएगा। जिवन साथी के स्वास्ते में गिरावट आ सकती है। राजनिती से जुड़े लोगों के लिए दिन अच्छा है। जो लोग नौकरी पेसा हैं, आज उनके उच्च अधिकारियों की मदद से रूके काम पुरे होंगे। विदे स्यात्रा के योग बन रहे हैं। बच्चे काफी उत्साहित रहेंगे। आज के ग्रह नच्छत्र आपके लिए मिले जुले फल देने वाली है। प्रेमी की ओर से कुछ नहीं होगा जो होगा वो आपकी ओर से होने वाला है। अगर प्रेमी दो कदम आगे बढ़ रहा है तो आप एक कदम पिछे हो जाते हैं। ऐसा क्यूं है इसी पर आप चिंतन मनन करेंगे। आज आपका भाग्यांख चार होगा, सुबरंग लाल होगा। आज आप मुंग दाल का दान करें। लाबकारी रहेगा। कन्या रासी, आज आपको रोजी वर रोजगार के नए अवसर प्रदान होंगे। प्रतिकात्मक त्याग ही परिवार में आपकी प्रतिष्ठा लवटा सकती है। कार्यव वैसाय में प्रतिष्पर्धा की कुछ कमी आएगी। आज आप काम और परिवार के बीच रस्ता कस्षी में उल्चे हुए महसूस करेंगे। ऐसे स्थिती में सांत रहें तथा चीजों को अपनी ग्यति से चलने दे। आपके पास बहुत काम बकाया है। जैसी भी इस्थिती हो आप या सब काम प्रभावित तरीके से पुरा कर लेंगे। दुसरों की भावनाओं में नहीं बहे आपके दिल की सुने। और आप सही राह पकड़ लेंगे। आपकी वित्ती इस्थिती उच्च रहेगी। बहुत सी बाते आप दोनों के मद्य साफ हो चुकी होगी। अब आप भविश्य को लेकर कुछ प्लानिंग इकठे मिलकर कर शकते हैं। अब आपको छोटे छोटे कदम प्रेम संबंधों को लेकर बढ़ाने होंगे। आज आपका भाग्यांक साथ होगा। सुबरंग महरूम होगा। आज आप बंदरों को केला खिलाएं। लाबकारी होगा। तूला रासी लंबे समय से चल रही अपनी बिमारी का इलाज अपनी मुस्कान से करें। क्योंकि यह सभी परिसानियों की सबसे कारगर दवा है। रुका हुआ धन मिलेगा और आर्थिक हालाद भी सुधरेगा। आपके घर वाले आपकी कोशिसों और समर्पन को सहरानेंगे। रोमांस के लिहाजे से बहुत अच्छा दिन नहीं हैं क्योंकि आप आज सच्चा प्यार ढूंगने में विफल हो शक्ते हैं। अपने चारो और होने वाली गतिविधियों का ध्यान रखी। क्योंकि आपके काम का सरे कोई दूसरा लेश रखता है। महतपुन लोगों के साथ बातचित करते वक्त अपने सब्दों को गौर से चुने। बिजली कटवती या फिर किसी अन्य वजह से आपको सुबह तयार होने में परशानी का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन जिवन साथी की ओर से इसे निप्टाने में काफी मदद मिलेगी। जो लोग रिलेसंसिप में हैं उनको प्रेमी से खुब रोमांस करने का मौका मिलेगा। पती पतनी के बीच संबन अच्छे रहेंगे। पार्टनर की ओर से उपहार मिल सकता है। सिंगल लोगों के लिए आज का दिन अच्छा साबित होगा। उनको प्यार मिल सकता है। आज आपका भाग्यांक तीन होगा। सुबरंग गुलाबी होगा। आज आप हनमान चालिसा का पार्ट करें लाबकारी होगा। ब्रिश्चिक रासी आज का दिन बढ़िया रहेगा। कला के छेतरे से जुड़े लोगों के लिए दिन अच्छा है। लवमेट के साथ दिन अच्छा बितेगा। साथ में लाउंड ड्राइप पर जा सकते हैं। इस रासी की महिलाएं आज सफर के दावरान अपने समान की सुरक्षा स्वेम करें। बिजनेस में कोई बड़ी डिल हाथ लग शक्ती है। स्वास्त पहले से काफी बेहतर रहेगा। लवमेट पार्टनर को कुछ अच्छा सा गिप्ट दे। परिवार में खुसाली आएगी पती-पतनी बाहर गुमने जा सकते हैं। प्रेमी से चल रहा विवाद खत महुश रकता है। सिंगल लोगों को साधी का प्रपोजल मिल सकता है। कोई छोटी बात आपको ज़्यादा परेशान कर शक्ती है। प्रेमी से किसी तरह की जोट जबर्दस्ती ना करें। सोच समझ कर ही कुछ बोलें। आज आपका भाग्यांक पाँच होगा। सुबरंग हलका गुलाबी होगा। आज आप हरमान जी को चोला चड़ाएं लाबकारी होगा। धनुरासी आज सिथिलता एवं अधिक कारे भार के कारण मांसिक व्याकुलता का अनुभाव होगा। निर्धारित समय में आप अपना कारे पूरा कर पाएंगे। प्रवास में विग्ण आने की संभावना है। प्रंतु मद्ध्यान के बाद दूरिस्थित इसने संबंधियों के समचार मिलने से आप का आनन दुगना हो जाएगा। नए कार्य का प्रारम करने का भी आज दिन उस्साह रहेगा। विदेश जाने के अनुकूल परिस्थिती का निर्मान होगा। वैपार में भी लाग होने की संभावना है। महत्रपुन वैपारिक सौधे करते समय दूसरों के दबाओं में ना आए। आज आपके पास लोगों से मिलने जुनने का और अपने सौख पूरी करने का परियाप्त खाली वक्त है। कार्य छेत्र में आप किसी से प्रभावित हो शक्ते हैं। पार्टनर की पुराने बातों के बारे में सूच कर प्यार में खो जाएंगे। पती पतनी के बीच प्यार बढ़ेगा। लव लाइप में प्रेमी को पार्टनर से भरपूर रोमांश मिलेगा। मांसिक तनाव से दूर रहें। आज आपका भाग्यांग एक है सुबरंग लाल होगा। आज आप सुन्दर कान का पांट करें लावकारी होगा। मकर रासी अचानक आई जमिरारी आपकी दिन की योजनाओं में बाधार डाल सकती है। आप पाएंगे कि आप दूसरों के लिए जादा और खुद के लिए कम कर पा रहे हैं। आप अचानक गुलाबों की खुजबू से खुद को सरवोर पाएंगे। यह प्यार की मदहुसी है। इसे महसूस करें संभव है कि आप के वरिष्ट आपकी बातों को ठीक से ना समझ सकें। लेकिन धहरी बनाए रखें जल्दी ही वे आपकी बातों को समझ सकेंगे। आज का दिन फाइदेमन साबित होगा क्योंकि ऐसा लगता है कि चीजे आपके पक्ष में जाएंगी और आप हर काम में अवल रहेंगे। मैवाहिक जीवन के कई फैदे होते हैं और आपने आज हासिल कर सकते हैं। आज प्रेम संबंधों को लेकर दिन बेहत सुम कहा जाएगा। जो लोग अपने प्यार को प्रपोज करना चाहते हैं वह आज करें। जिनके मन मुटा चल रहे थे आज सुल्जा सकते थे। जो लोग प्रेम संबंधों को विवाह में बदलना चाहते हैं उनके लिए दिन अच्छा है। इस विशय पर बात करें। आज आपका भाग्यांक दो होगा। सुम्रंग हलका लाल होगा। आज आप हरमान जी को लड्डू का भूग लगाएं। लावकारी होगा। कुम्रासी आज आपका आत्मे विश्वास बढ़ेगा। आप इसकी मिटिंग में लोग आपकी बाते पर ध्यान देंगे। बहुत से सबासी मिलेगी। घर परिवार में आज कुछ रोचक बाते होगी। दिन खुशनुमा रहेगा। इस रासी के डाक्टर्स को आज कोई ब मौका मिल सकता है। आज प्रेम संबंदों में बंदने के बावजित भी आप कुछ कमी महसूस कर सकते हैं क्योंकि आपकी जो मान सिकता है वह अभी भी कही न कही मेल नहीं खा रही। इसलिए आज के ग्रह नच्छत्र आपको अपार बुध से गरस्त कर सकते हैं। आज आप का भाग्यांक तीन होगा सुब्रंग गोल्डन होगा आज आप अनमान चालिसा का पाठ करें लाबकारी होगा। मीन रासी आज आप अपने प्राक्रम वज्ज जोहर पर भरपूर लाब उठाएंगे। राजनेतिक क्रिया कलापों में आपकी सक्रियता काफी तेज होगी। किसी भी बुरे हलात में धैर्य से सामना करना आपको अच्छा परिणाम दे शकता है। घर परिवार में लोगों का आना जाना लगा रहेगा। अपने प्रीमी या प्रीमी का किसी भी गर जरूरी मांग के आगे न जोगे। नियोजित परिश्रम द्वारा कारे पूर्ण हो भाग्य व्रिद्धी संबंधित अवसर प्राप्त होंगे। पेसेवर्ज मोर्चे पर नई संभावनें ढूंड सकते हैं। सैच्छिनिक मोर्चे पर कई अवसर हैं। सहीं चुनाओ करें। आप अपने कारे में बहतर कारे प्रनाली को बढ़ावा देने में लगे रहेंगे आज आप में आरोप प्रतिरोप करने का दिन होने वाला है। दोनों ही अपने मत से खुद को सहीं ठराने पर दबाव डालेंगे। आपका एक अलग ही विद्रोही रूप सामने आएगा। जिसे देख आपका प्रेमी भी हैरान हुए बिना नहीं रह सकता। आप लोग चाह हैंगे तो इस्थिती बेहतर हो शक्ती है। आज आपका भाग्यांक एक होगा सुबरंग के से दिया होगा। आज आप सुंदरकान का पार्ट करें लागकारी होगा। बित्रों इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। जादा से जादा सेयर कीजिए और कमेंट में अपना सुझाव अवश्य दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय सिर्याम जय हनुमान।